Hello students, study medium channel में आपका स्वागत है। जो लोग BSc nursing and paramedical entrance exam का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें पिछले 10 सालों के सारे क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया जो आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इतना अगर कर ले तो इससे बाहर नहीं पूछेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए, और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है, कोशिका का ऊर्जा केंद्र कहा जाता है, पावर हाउस ऑफ सेल, तो वो है माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। क्योंकि कोई भी कोशिका के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया होती है उसमें क्रिस्टी जैसी संरचना पाई जाती है, उसका स्ट्रक्चर क्रिस्टी के समान होता है, वो इस टाइप के होते थे, इस टाइप के, और ये है माइटोकॉन्ड्रिया। तो कोई भी, अ, जो हम लोग भोजन करते हैं उसका ऑक्सीकरण कहाँ पे होता है, यहीं पे जाके होती है, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीजन की पूर्ति होती है और ऑक्सीजन के द्वारा उसका ऑक्सीकरण प्रोसेस से गुजारा जाता है, और जिससे एक साइकिल का फॉर्मेशन होता है जिसको क्रेब्स साइकिल बोला जाता है, और क्रेब्स साइकिल के दौरान एटीपी का फॉर्मेशन होता है, और उस वजह से, अ, कोई भी माइटोकॉन्ड्रिया जो होती है ना, एनर्जी प्रोड्यूस करती है, जनरेट करती है, और वो एनर्जी होती है ना इस पूरे सेल को प्रोवाइड की जाती है। इस सेल के संचालन के लिए जो भी एनर्जी चाहिए उस माइटोकॉन्ड्रिया से मिलती है, और एक्स्ट्रा जो होते हैं जो इसकी ज़रूरत नहीं होती है उसको गोल्जी काय के थ्रू दूसरे सेल में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, ठीक है। तो इस तरह माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्क का प्रकार्यात्मक यूनिट क्या है? तो ये नेफ्रॉन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमरवेल जिसको कुस्कुटा भी बोलते हैं वो क्या है? तो ये पूर्ण तना वाला परजीवी है, पूर्ण तना परजीवी है। देखो अमरवेल एक तरह से प्लांट के, अ, पार्ट में आते हैं, ठीक है, लेकिन ये परजीवी है। ये प्लांट हो के क्या करते हैं, दूसरे, अ, इंसेक्ट को खाते हैं। मान लीजिए कोई प्लांट है तो ये मतलब प्लांट तो वेजिटेरियन होता है, प्लांट क्या करते हैं अपना भोजन खुद बनाते हैं फोटोसिंथेसिस के द्वारा, लेकिन अमरवेल जो होते हैं ना दूसरे कीट को जो भी इसके ऊपर बैठते हैं उसको खा जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन क्या है? तो श्वसन क्या है, एक ऑक्सीकरण अभिक्रिया। मैंने अभी बताया इसका ऑक्सीकरण कहाँ पे होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के क्रिस्टी में होता है, जिससे एटीपी का फॉर्मेशन होता है। तो श्वसन एक ऑक्सीकरण अभिक्रिया है, इससे ऊर्जा मुक्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुक्रोज के जल अपघटन से क्या बनता है? जब सुक्रोज का जल अपघटन होगा तो बनेगा ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको नोट डाउन कर लो। सुक्रोज के जल अपघटन से ही ग्लूकोज और फ्रक्टोज बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है? पदार्थ की चौथी अवस्था, तीसरी क्या है? तो 1 2 3 आपको पता होगा, ठोस, द्रव और gas, solid liquid and gas होती है। और अभी फोर्थ जो स्टेज है वो है प्लाज्मा, ठीक है, प्लाज्मा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पति संग्रहालय जिसको हर्बेरियम बोलते हैं वो क्या होता है? तो उसमें पौधों के शुष्क नमूने का परीक्षण केंद्र होता है, ठीक है। जो पौधे के शुष्क नमूने मतलब सूखी हुई लकड़ी जिसमें टिश्यू का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, और उससे हम लोग हाइब्रिडाइजेशन भी करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, थैलेसीमिया एक अनुवांशिकी बीमारी है, ठीक है, यह प्रभावित करता है, ये किसको प्रभावित करता है? तो ये ब्लड को अफेक्ट करता है, थैलेसीमिया, और ये एक जेनेटिक डिजीज़ है। नेक्स्ट है, डेंगू ज्वर का कारण क्या है? डेंगू ज्वर होता है वायरस से, डेंगू ज्वर वायरस से होता है। नेक्स्ट है, हार्मोन आमतौर पर नहीं होते हैं, हार्मोन्स आमतौर पर नहीं होते हैं बैक्टीरिया में, ठीक है, बैक्टीरिया में कोई भी हार्मोन्स नहीं पाया जाता, बैक्टीरिया हार्मोनलेस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव त्वचा का रंग किससे बनता है? तो वो मेलानिन नामक पिगमेंट से बनता है। किसी का भी स्किन आप देखते हो कोई और कलर का, किसी दूसरे का स्किन कोई और कलर का, तो वो मेलानिन की वजह से ही हो पाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा जीवित पक्षी ये ऑस्ट्रिच, और इसका जो एग है ना वो सबसे बड़ा सेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएम फूड का आशय क्या है, मतलब इसका मीनिंग क्या है जीएम फूड? इसका मतलब होता है जो अनुवांशिकता परिवर्तित हैं, ठीक है, जो अनुवांशिकता परिवर्तित हैं। नेक्स्ट है, सिल्वीकल्चर का संबंध किससे है? तो ये जंगली फसलों से है, सिल्वीकल्चर जंगली फसलों। नेक्स्ट है, नवजात शिशु की तीन माह तक की आयु के अध्ययन को क्या कहा जाता है? जब बच्चे पैदा होते हैं उससे थ्री मंथ्स के बीच जो भी उनका अध्ययन होता है उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है नियोनेटोलॉजी, ठीक है, नियोनेटोलॉजी वेरी इंपॉर्टेंट, नियोनेटोलॉजी। तो तीन महीने तक जो भी अध्ययन होता है वो नियोनेटोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जीव में पसलियों की संख्या सबसे अधिक 24 होती है? तो किस जीव की पसलियां सबसे अधिक होती है? तो वो मनुष्य और एक मैमल्स, ठीक है, तो मनुष्य में 24 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन शब्द बनाया था, तो ये डब्ल्यू एल जोहानसन ने बनाया था 1909 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ऊंचा पक्षी, सबसे ऊंचा पक्षी मतलब हाइट में सबसे ऊंचा, तो ये भी शुतुरमुर्ग ही होगा, और बड़ा तो भी शुतुरमुर्ग ही होगा, ठीक है, ऑस्ट्रिच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सपाट पैरों वाला ऊंट रेगिस्तान में आसानी से चल सकता है, क्यों? क्योंकि संपर्कगत पृष्ठ का क्षेत्र बढ़ जाने के कारण रेत की प्रति इकाई क्षेत्र पर दबाव कम हो जाता है, और इस वजह से ऊंट का जो पैर है वो रेत में नहीं धंसती है, वो अंदर नहीं जाती और इस वजह से वो आसानी से चल पाता है, ठीक है। और इंसानों को चलने में दिक्कत होती है क्योंकि हमारे जो पैर का जो शेप है ना उस टाइप का नहीं बना हुआ है, तो ऊँट का पैर का शेप होता है उसी टाइप का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीतकाल में पौधे किस कारण पाले से मर जाते हैं?
शीतकाल में, ठीक है, क्योंकि ऊतकों की यांत्रिक क्षति और शुष्कन हो जाती है। देखो जो शीत होती है ना, जो वेदर बहुत ही कोल्ड होती है, उससे सिर्फ इंसान को ही प्रॉब्लम नहीं होती है, उससे पौधों को भी प्रॉब्लम होती है। पौधे के जो टिश्यू है ना, वो टिश्यू जो है ना वो शुष्क हो जाती है, वो टिश्यू ड्राई हो जाती है, टिश्यू डेड हो जाती है, और इस वजह से बहुत सारे पौधे भी मर जाते हैं। तो ऐसा नहीं सिर्फ गर्मी से ही मरते हैं, ठंडी से भी पौधे मरते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से मानव तथा अन्य जीवों में जीन अनुवांशिकता को नियंत्रित करते हैं, ये जीन आखिर है क्या? तो ये जीन पता है क्या है? गुणसूत्रों पर मनका जैसी रचना, ठीक है, गुणसूत्रों पर मनका जैसी रचना, उसको जीन बोलते हैं। देखो जीन किस टाइप के होते हैं, जब आप केंद्रक पे जाओगे, किसी भी सेल के न्यूक्लियस पे जाओगे, उसके अंदर आपको मिलेंगे गुणसूत्र, उसका शेप जो है ना वो इस टाइप के होते हैं, के के लेटर जैसा होता है। ये होते हैं गुणसूत्र, क्रोमोसोम। इसको, ये तो पूरा घना है, ये आप देख रहे हो बहुत घना है। इसको जब आप इसे खोलोगे ना, इसको खोलोगे, इसको पकड़ के खींचोगे तो ये थोड़ा पतला होगा, और ये पतला होगा तो ये जो गैप है ना, ये गैप वन बाय वन एक एक गैप, ये कहलाएगी डीएनए, ठीक है, डीएनए कहलाएगी। इसको और खोलोगे, जब और बड़ा बड़ा खोलोगे तो और ज़्यादा गैप होगा, वहाँ आपको मिल जाएंगे जीन, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जीन को समेटने से डीएनए बनती है और डीएनए को समेटने से क्रोमोसोम बनती है। तो ये दोनों, ये तीनों ही चैन सिस्टम से एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, लेकिन एक्चुअली जो होते हैं वो गुणसूत्र का ही पार्ट होता है, ठीक है। डीएनए गुणसूत्र का ही पार्ट होता है और जीन भी डीएनए का ही पार्ट होता है, वो तीनों अलग नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से green house gas nitrous oxide तथा मीथेन पैदा करने की सर्वाधिक संभावना किस जीव को है? ये जो गैस है ना, ये एक बैक्टीरिया जो है वो इसको पैदा कर सकते हैं, ठीक है। तो बैक्टीरिया को ये कैपेबिलिटी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से मानव चक्षु में एक विशेष रंजक होता है जो यह निर्धारित करता है कि किसी व्यक्ति की आंखें नीली हो, काली हो, ब्राउन हो, ठीक है, वो रंजक को क्या कहा जाता है? तो वो रंजक को बोला जाता है आइरिस, ठीक है। पिगमेंट, जैसे हमने बताया कि अभी हमारे स्किन में एक पिगमेंट होता है मेलानिन, जिसकी वजह से हमारा स्किन का कलर डिसाइड होता है, कोई गोरा होगा, कोई काला होगा, कोई सांवला होगा। उस तरह आंखों का भी कलर जो होता है ना वो एक पिगमेंट डिसाइड करता है, और वो पिगमेंट होते हैं आइरिस, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं पारितारिका, ठीक है। बिना पिगमेंट किसी भी चीज़ का कलर नहीं होगा, तो पिगमेंट होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन से डीपीटी का टीका दिया जाता है।
तो डीपीटी का टीका जो दिया जाता है वो है रोहिणी, कुकुर खांसी और टिटनेस रोगों से बचने के लिए, ठीक है। तो डीपीटी बहुत सारे बल्क ऑफ डिजीज़ को एक साथ वैक्सीनेट करने के लिए बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन से हृदय और उसकी बीमारियों के अध्ययन से संबंधित विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो ये कार्डियोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। और जो डॉक्टर बनते हैं इस फील्ड में उसको कार्डियोलॉजिस्ट बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिट्रस फल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो जो भी सिट्रस फल होते हैं उसमें विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है, और उसका स्वाद थोड़ा सा खट्टा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से मानव शरीर में वे नियंत्रण केंद्र जो भूख, पानी संतुलन मतलब प्यास, शरीर के तापमान को नियंत्रण करने में काम करते हैं, वो है हाइपोथैलेमस, ठीक है। तो हमारे शरीर में जो भूख लगती है, प्यास लगती है या फिर तापमान का नियंत्रण, वो सब हाइपोथैलेमस करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से मलेरिया संक्रमित होता है, मलेरिया संक्रमित होता है, ये मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से ऐसा होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हल्दी प्राप्त होता है, हल्दी पौधों के तने से प्राप्त होता है, ठीक है, तना से हल्दी प्राप्त होता है। नेक्स्ट है वो पौधा जो अपने भोजन के लिए कीटों को पकड़ लेता है। मैंने अभी बताया था कि आ, कुछ पौधे होते हैं जो कीटभक्षी होते हैं, वो क्या करते हैं ना, अपने भोजन के लिए कीटों को ही पकड़ के खा लेते हैं। तो वो पौधा कौन सा है? तो वो है यूट्रिकुलेरिया, ठीक है, यूट्रिकुलेरिया। और ये ऐसा क्यों करते हैं पता है? पौधे एक्चुअली कीट को नहीं खाते हैं, उसका जो शेप होता है ना वो इस टाइप का बना होता है और इसमें थोड़ा सा भंवर टाइप का होता है। इसमें कोई जब इंसेक्ट आके बैठता है तो ये है ना पूरे अपने जो लिप्स है उसको कवर कर लेते हैं और वो जो कीड़ा है, वो जो इंसेक्ट अंदर दब जाती है और फिर यहाँ से एक रसायन छोड़ा जाता है, एक एंजाइम छोड़ा जाता है, टॉक्सिक एंजाइम्स, और वो उस कीड़े को मार डालती है और फिर उसको खा जाती है, ऐसा बोला जाता है। लेकिन पे, पेड़ पौधे जो होते हैं वो कीड़े को खाते नहीं है। एक्चुअली क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। जिस पौधे को, जिस पौधे को नहीं, हर पौधे को नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है, लेकिन मैक्सिमम जो पौधे होते हैं ना वो अपने नाइट्रोजन की पूर्ति जड़ के द्वारा कर लेते हैं, मिट्टी से। मिट्टी में जो भी नाइट्रोजन होते हैं वो जड़ के द्वारा एब्जॉर्ब करके अपनी पूरी कर लेते हैं। लेकिन कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनकी जड़ों में वो कैपेसिटी नहीं होती कि वो अपनी नाइट्रोजन की पूर्ति सही से कर पाए। इस वजह से उसकी नाइट्रोजन की जो पूर्ति नहीं हो पाती, नाइट्रोजन का कंटिन्यू उसका अभाव रह जाता है। तो वो नाइट्रोजन की पूर्ति कहाँ से करते हैं? इंसेक्ट के थ्रू। इंसेक्ट जब उस पर बैठते हैं तो उसको उसका बॉडी में नाइट्रोजन दिखता है तो उसको एंजाइम्स के थ्रू मार डालता है और उसका जो नाइट्रोजन है उसको एब्जॉर्ब करके अपना नाइट्रोजन की पूर्ति कर लेता है। बस यही रीज़न, और कुछ नहीं। नहीं तो इंसेक्ट खाने वाली पौधे आज तक नहीं बनी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए संरचना का सही मॉडल किसने बनाया था? तो वो वाटसन एवं क्रिक नामक वैज्ञानिक ने बनाया था। नेक्स्ट है, हाथी, मगर, स्वान, कछुओं में सबसे लंबी जीवन अवधि किसकी होती है? तो कछुआ की होती है, सबसे ज़्यादा ये जीवित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्राणी सबसे बड़ा बच्चा पैदा करता है? तो वो हाथी होगा, ठीक है, इसको मैमल्स के कैटेगरी में रखा गया है। नेक्स्ट है, टैमीफ्लू का प्रमुख औषधि क्या है? तो टैमीफ्लू का प्रमुख औषधि है बर्ड फ्लू का, ठीक है। ये जो टैमीफ्लू है ये प्रमुख औषधि है बर्ड फ्लू का। तो बर्ड फ्लू का औषधि अगर पूछा जाए तो टैमीफ्लू उसके नाम से ही है उसका औषधि। नेक्स्ट है, शर्करा या मंड के किण्वन से क्या प्राप्त होता है? जब शर्करा या मंड का किण्वन होता है, फॉर्मेंटेशन होता है, तो एथेनॉल प्राप्त होता है, ठीक है। एथेनॉल हम लोग शर्करा के फॉर्मेंटेशन से प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर का जो थर्मोस्टेट कहाँ पे स्थित है? तो वो है हाइपोथैलेमस में, ठीक है। थर्मोस्टेट, थर्मोस्टेट मीन्स क्या होता है? हमारे शरीर का जो तापमान है उसको कांस्टेंट बनाए रखना है, उसको ना तो बढ़ने देना ना तो घटने देना। मान लो आप कश्मीर चले गए, ठीक है, जहाँ पे बहुत बर्फ़ गिर रही है, वहाँ पे वेदर जो है ना माइनस में है, माइनस डिग्री सेंटीग्रेड में या फिर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में, वहाँ पे आपका शरीर का टेम्परेचर तो ऑलरेडी घटना ही है, वहाँ पे आपका जो टेम्परेचर है 98 पॉइंट जो भी फ़ारेनहाइट में, उससे तो घटना ही घटना है। या फिर आप कहीं चले गए, मान लीजिए राजस्थान की तपती गर्मियों में, वहाँ पे पूरा लू चल रही है, तो वहाँ भी आपका टेम्परेचर बढ़ना ही है। तो अगर यहाँ पे घट जाए, यहाँ पे बढ़ जाए, तो फिर आपका बॉडी का सिस्टम है ना वो हिल जाएगा, आपको बहुत सारे डिजीज़ हो जाएंगे और मैक्सिमम केस में इंसान की मौत भी हो सकती है। तो उस टाइम जो है ना थर्मोस्टेट जो हाइपोथैलेमस है वो क्या करते हैं, यहाँ पे जब बाहर की मौसम बहुत ज़्यादा ठंडी है तो वो उस गर्मी को बरकरार रखते हैं ताकि बाहर के मौसम से उसको घटने नहीं देते हैं, उसकी जो टेम्परेचर उसको मेंटेन करके रखते हैं। और यहाँ पे जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है तो उसको कम करके उसको फिर मेंटेन करते हैं, मतलब दोनों जगह आप देखोगे तो कांस्टेंट रखते हैं, इसलिए हाइपोथैलेमस को थर्मोस्टेट बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से मानव जीनोम परियोजना का नेतृत्व किसने किया था? तो वो किया था फ्रांसिस क्रिक और जेम्स वाटसन, ठीक है। तो दो वैज्ञानिक थे, वाटसन एंड क्रिक बोला जाता है, तो वाटसन एंड क्रिक ने ये किया था, ओके। वीडियो यहीं तक है, अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा और सारे पार्ट देखना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.